नांगलवाडी भिलट देव भूमी शिकरधाम पर आज संत स्री सिंगाजी गवली समाज के बैठक संपन हुई, जिसमें समाज के कारीकारी प्रदेश अधिक्ष संजे पटल का तीन वर्ष का कारीकाल पुर्ण होने के उपरांद। आज समाज के नए प्रदेश अधिक्ष का मनोनयन हुआ, प्रदेश अधिक्ष पट है तू, प्रदेश भर से 16 लोगों के द्वारा दावेदारी पेश की गई है। इस अउसर पर स्री भिलट देव मंदिर परिसर द्वारा, स्री संत सिंगा जी, गवली समाज संगठन के पूर्व प्रदेश अधिक्ष संजे पटल और नव निर्वाचीत प्रदेश अधिक्ष संखारा में आदव चांदेल का मंदिर समीती अधिक्ष दिनेश आदव कि अपने एक से सम्मिलक कर वें लोगों को बोले के लिए अपने पास में जगे हो गई है कि अपने सब लोगों के स्वायोग से समाज में बहुत उच्छा नाम किया है अपन वह चोटी बटी बातों के लिए आपस में बन बहुत ना करें जो भी प्रदेश गवली समाज के अधिक्ष के लिए बदाई देते हैं और आप अधिक्ष समाज के और प्रतिया आप क्या आबार वेक्ति करने हैं आज जो गवली समाज मद्वर्देश के और से मुझे प्रतियस अधिक्ष के रुपनी गाई की दिया गया है हमारे यहां पूर वसे संगठन संचाली थे और समाज के संगठन के माध्यम से जो कारी पूर से निरंतर चालू है चाहे सामय गुवा सम्मेलन हो या समाज के उत् करूंगा ताकि समाज और आदी गुन्नक भी करणा क्या सुना में सखारा म्यादो निवासी पुनासा जिनोंने आज समाज के सामने इक मिसाल प्रस्तूत की और समाज की इत्ता अफटा बनी रहे इसलिए अपना बड़त्मन दिखाते हुए बड़े दिन से पूरी समाज के स हमारा ही कोई भाई बनेगा और उन्होंने मुझ पर विश्वास देशाते हुए एव साथ समने अपना नाम वापस लिया मैं हर्दय से पुरी समाज के और से और मेरे और से उनको वहां बहुत धंदिवाद देता हुए हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले